तो आज के इस लेक्चर में हम लोग देखने वाले हैं लेआउट्स ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क, वितरण नेटवर्क के लेआउट। अब क्या है कि देखो, सिंपल सी बात है, आप लोगों को मैंने बता दिया कि वाटर की सप्लाई हम किसी भी रिजर्वायर से करेंगे। रिजर्वायर कोई कुछ दूरी पे होगा या कहीं पर भी हो सकता है रिजर्वायर, और आपकी कॉलोनी जहाँ पे आपको वाटर सप्लाई करनी है वो कुछ दूरी पे होगी, तब यहाँ से यहाँ तक पाइप सिस्टम बिछाना पड़ेगा अपन को। तो जो पाइप सिस्टम जो अपन बिछाते हैं ना, इसका लेआउट है, मतलब किस तरह से ये बिछाना चाहिए, तो इसी के बारे में पढ़ेंगे हम इस टॉपिक में, ठीक है। कि क्या सीधा बिछा देना चाहिए या किसी रोड के नीचे बिछाना चाहिए, किस तरह की प्रणाली में बिछाना चाहिए, डायग्राम वगैरह कैसा हो, ठीक है। ये सब चीज़ें ही हम इस distribution network, layout of distribution network में स्टडी करेंगे। तो सबसे पहले मैं पॉइंट की बात करूं तो सबसे पहला पॉइंट है कि the distribution pipes are generally laid below the road pavement. हमेशा सड़क का जो फुटपाथ होता है ना, सड़क या सड़क का फुटपाथ होता है ना, उसके नीचे ही बिछाया जाता है। सभी एक बार अपना माइक म्यूट कर ले, आप सिर्फ मेरे को सुने, ठीक है। तो जो सड़क होती है, सड़क का जो फुटपाथ होता है उसके नीचे बिछाया जाता है। क्यों बिछाया जाता है इसके नीचे? क्योंकि कभी-कभी हो सकता है कि डैमेज हो जाए या फिर है ना जो आपको जो पाइप्स है वो चेंज करना पड़, करने पड़ जाए। अगर आपने रोड के नीचे नहीं बिछाया, रोड या जो फुटपाथ होता है उसके नीचे नहीं बिछाया और उसके ऊपर कोई बिल्डिंग्स बन गई, तो फिर आपके लिए बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी कि आप फिर ना उस बिल्डिंग को तोड़ पाओगे और ना उसके नीचे के पाइप को चेंज कर पाओगे। इस वजह से हमेशा जो भी नेटवर्क हम किसी भी चीज़ का, चाहे केबल नेटवर्क हो, चाहे पाइप नेटवर्क हो, चाहे सीवर नेटवर्क हो, ये जब रोड के नीचे बिछाया जाता है ना, तो हमेशा जब ग्राउंड में बिछाया जाता है तो हमेशा रोड के नीचे ही बिछाया जाता है। ये रोड या रोड के जो फुटपाथ होता है ना, उसके नीचे बिछाया जाता है, ठीक है। तो उसके बाद में मैं अगर इन नेटवर्क की बात करूँ तो ये चार तरह के, चार प्रकार में हमने इसको विभाजित किया हुआ है। कितने प्रकार में? चार प्रकार के अंदर। अब इन्हीं चारों प्रकारों को हम आराम से स्टडी करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले मैं बात करता हूँ कि ये चार टाइप्स कौन-कौन से हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हो लेआउट ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, ये लेआउट ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है, इनको हमने चार भागों में विभाजित किया है। सबसे पहला आता है dead hand end system, dead end system. दूसरा आता है रिंग सिस्टम, तीसरा आता है Radial system और चौथा आता है ग्रिड आयरन सिस्टम। बहुत इंपॉर्टेंट है चारों टॉपिक, चारों टाइप्स बहुत इंपॉर्टेंट है, हर बार क्वेश्चन पूछा जाता है, आप लोग अच्छी तरह से इसको करें, ठीक है।
अब सबसे पहले हम बात करते हैं डेड एंड सिस्टम की। तो ये कैसा होता है, इसको डेड एंड सिस्टम या फिर ट्री प्रणाली या ट्री सिस्टम भी कहा जाता है। देखो, ये जो सिस्टम है ये जनरली पुराने शहरों में या फिर उन उस तरह के शहरों में उपयोग किया जाता है, उस तरह के कस्बे में उपयोग किया जाता है जहाँ पे रोड का कोई निश्चित पैटर्न नहीं होता। क्या होता है कि आपके जैसे जैसे कंस्ट्रक्शन चलता रहता है वैसे वैसे रोडें बनती जाती है, ठीक है। तो रोडें बनती जाती है, कंस्ट्रक्शन जिधर हो रहा है उस साइड में रोडें बन गई, तो इनका कोई सिस्टम नहीं है इस रोड का। तो ये जनरली आपको इंडिया की लगभग लगभग सभी सिटियों में जो कि सिस्टमेटिक नहीं, ढंग से नहीं बसी हुई ना, उन सभी सिटीज में है ना इस तरह के पैटर्न आपको मिलेंगे। तो इसमें क्या होता है कि मेन पाइप जाएगा, आप देखो यहाँ पे आप देख सकते हो ये मेन पाइप जा रहा है आपका, ठीक है, मुख्य पाइप है ये, मुख्य पाइपलाइन है। इसके बाद में यहाँ से दूसरी पाइपलाइन जिसको सब मेन पाइप बोलते हैं, एस का नाम हो गया सब मैन, यहाँ पे आप देख सकते हो एम का मतलब हो गया मैन, एस का मतलब हो गया सब मैन और बी का मतलब हो गया ब्रांच, ठीक है। तो यहाँ पे एक सब मैन गई, इसके बाद में ये ब्रांच चली गई। तो मान लो आपका घर यहाँ पे है, मान लो आपका घर यहाँ पे है, तो आपका क्या होगा, मेंस के आप थ्रू ये सब मेंस लाइन गई, सब मेंस से फिर जो ब्रांच वाली लाइन जा रही है वहाँ से फिर आपको घर के अंदर कनेक्शन मिल जाएगा पानी का, ठीक है। तो इस तरह का सिस्टम होता है डेड एंड में। अब इसमें क्या हो रहा है, इसमें आप देख सकते हो ये जो पाइप चल रहा था ये यहाँ पे जाके खत्म हो गया, मतलब इसका एंड है, डेड हो गया। फिर यहाँ पे आप देख सकते हो ये वाला पाइप था, इसका एंड यहाँ पे खत्म हो गया, ठीक है। ये यहाँ पे पाइप था, इसका एंड यहाँ पे खत्म हो गया। तो कोई तरह का सिस्टम नहीं है, मतलब जैसे जैसे कस्बा बढ़ता जा रहा है, कॉलोनियाँ बसती जा रही है, वैसे वैसे पाइप सिस्टम को आगे बढ़ाया जा रहा है। और उसके बाद में जहाँ पे कॉलोनियाँ जो कस्बा है वो खत्म हो गया, वहीं पे पाइपलाइन एंड कर दी जाती है। तो कोई तरह का सिस्टम नहीं है। और ऐसा भी नहीं है कि स्टेट ही चलेगा, आप यहाँ देख सकते हो ये टेढ़ा जा रहा है यहाँ पे, तो कोई भी तरह का सिस्टम नहीं है। तो ये एक तरह से ऐसा हो गया है जैसे एक पेड़ होता है, ट्री सिस्टम क्यों बोला गया है इसको, एक पेड़ होता है, पेड़ के अंदर कुछ शाखाएँ निकलती है, फिर शाखाएँ शाखाओं के अंदर और शाखाएँ निकलती है, ठीक है, और ब्रांचेज निकलती है, फिर पत्तियाँ निकल जाती है। ऐसा सिस्टम होता है पेड़ के अंदर। तो सिमिलरली पेड़ वाला सिस्टम इसके अंदर उपयोग में होता है, इसलिए इसको बोला जाता है ट्री सिस्टम या ट्री प्रणाली, ठीक है। तो ये समझ में आई क्या होगा आपका। अब देखो इसमें जो ये आपके ब्लैक ब्लैक होल्स बनाए हुए हैं ना, ये कट ऑफ वॉल है, मतलब कि वॉल सही है कि आपको पानी का डिस्ट्रीब्यूशन अगर इसमें नहीं भेजना है तो इसको वॉल को बंद कर देंगे हम, इसमें नहीं भेजना है तो इस वॉल को बंद कर देंगे हम। अब इसमें कुछ कमियां रह जाती है, वो कमियां भी हम देखेंगे। पहले आप एक वीडियो के थ्रू इसको समझ लो कि ये कैसे काम। अब इसमें आप देखो पानी यहाँ से आगे बढ़ रहा है, फिर पानी इस वाले ब्रांच में चला गया, फिर पानी इस वाली ब्रांच में चला गया, फिर पानी और आगे बढ़ा, पानी इस वाली ब्रांच में चला जाएगा। तो ये एक तरह से आपका डेड हैंड system कुछ इस तरह से काम करता है। तो आप देख सकते हो सब जगह पानी इस तरह से पहुँचता है। तो ये डेड हैंड system का वीडियो हो गया। अब इसके कुछ एडवांटेज है और कुछ डिसएडवांटेज है। हम उन्हीं एडवांटेज और डिसएडवांटेज की बात कर लेते हैं, लाभ और हानियों की बात कर लेते हैं, जो कि इंपॉर्टेंट रहता है हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू भी, और आपको समझ में भी आना चाहिए कि क्या हानियाँ और लाभ हम किस तरह के system को यूज करें, अपनाएँ, ठीक है। तो सब, सबसे पहले मैं अगर डेड हैंड system में एडवांटेज की बात करता हूँ तो ये सबसे सस्ता होता है, रिलेटिवली चीप होता है, क्योंकि इसमें कोई तरह का दिमाग लगाना ही नहीं है। जैसे जैसे कॉलोनी आगे बढ़ रही है वैसे वैसे आप लोग पाइप्स को आगे बढ़ाते जाओ और उसके बाद में सप्लाई देते जाओ। इसमें वितरण नेटवर्क आसानी से और सटीक रूप से हल कर लिया जाता है। वोल्वो की संख्या कम होती है, ठीक है, जिससे कि दबाव और जो डिस्चार्ज होता है ना, प्रेशर और डिस्चार्ज का कैलकुलेशन भी आसानी से हो जाता है। तो the distribution system can be easily and accurately solved and can easily calculate discharge and pressure due to the low number of valves, ठीक है। इसके बाद में मैं बात करूँ laying of pipe is simple and can be extended easily. Pipe बिछाना भी आसान है और कहीं पर भी आसानी से बढ़ाया जा सकता है, तो ये इसके एडवांटेज है, ठीक है। अब मैं डिसएडवांटेज की बात करूँ तो देखो कुछ हानियाँ होगी तभी तो हम आगे के system के लिए विचार करेंगे, तो हमेशा हानियाँ तो कुछ ना कुछ होगी अगर हम आगे के system के लिए विचार कर रहे हैं। तो देखो सिंपल सी बात है, due to many dead hands stagnation of water occurs in pipe. Simple सी बात है, आपका जहाँ पे डेड हैंड हो रहा है, जहाँ पे बंद सिरा है, वहाँ पे पानी का रुकाव हो गया, तो उस पानी का कोई उपयोग नहीं आ रहा है। फिर उसके बाद में the system is successful in maintaining satisfactory pressure is remote parts. क्या होता है, जैसे आपका मेन पाइप यहाँ से जा रहा था, फिर यहाँ से सब मेन पाइप निकला, फिर उसकी ब्रांच निकल गई और फिर उसकी ब्रांच निकल गई, और मान लो यहाँ पे पानी का प्रेशर में बात करूँ यहाँ पे इस जगह पर, तो आप देख सकते हो ये मेन लाइन थी, यहाँ से पानी यहाँ पे चला गया, यहाँ से फिर इस सब मेन में चला गया, ब्रांच में चला गया, तो इस जगह पे पानी का प्रेशर बिल्कुल कम हो जाएगा। तो ये बहुत बड़ा, मैंने आपको वाटर डिमांड पढ़ाई थी उस टाइम पे बताया भी था कि सबके पास शुद्धता रूप से पानी पहुँचे और उसका प्रेशर जो दबाव है वो भी प्रॉपर होना चाहिए। अब यहाँ पे इस वाले system में प्रॉपर प्रेशर ही नहीं पहुँच पाता सभी कम्युनिटी तक, ठीक है। तो ये एक बहुत बड़ा डिसएडवांटेज हो जाता है इसका। इसके अलावा जो अग्निशमन के लिए, जो फायर फाइटिंग के लिए जो वाटर अवेलेबल होता है वो भी बहुत कम होता है, लिमिटेड होता है। इसमें जो स्क्वायर वॉल्स हैं उनकी भी संख्या ज़्यादा होती है और जो स्टाफ है उसकी भी ज़्यादा आवश्यकता पड़ती है। क्यों? क्योंकि देखो आप सिंपल सी बात है, ये मेन लाइन थी, मेन लाइन से सब मेन निकल गई, उसके बाद में ब्रांच निकल गई, उसके बाद में ब्रांच निकल गई। अब मुझे है ना यहाँ पे इस साइड में पानी भेजना है, लेकिन इसमें पानी नहीं भेजना, तो मुझे यहाँ पे वॉल लगाना पड़ेगा। अब इस वॉल को चालू और बंद करने के लिए एक स्टॉप लगाना पड़ेगा। तो इस तरह से पूरा सिस्टम ना सब जगह अलग अलग जगह से कंट्रोल होता है और ज़्यादा स्टॉप्स और ज़्यादा वॉल्स की आवश्यकता पड़ती है। अब इसके बाद में बात करता हूँ मैं दूसरे सिस्टम की, ग्रिड आयरन सिस्टम, लोहे जाल प्रणाली। जैसे हम लोहे का जाल बनाते हैं, लोहे का जाल कैसे बनाते हैं? दो सरिये यूँ रखेंगे, दो सरिये यूँ रखेंगे और ये अपने लोहे का जाल बन गया। Just similar to pipe system रखा जाता है। बिल्कुल इसी तरीके से हम पाइप सिस्टम रखते हैं। तो यह आयताकार लेआउट वाले शहरों के लिए उपयुक्त है, जहाँ पानी की मुख्य और शाखाएँ आयतों में रखी जाती है। सिंपल सी बात है, देखो पहले भी मैंने आपको बताया था कि जो भी सिस्टम, जो भी पाइप्स हम बिछाएँगे वो रोड के नीचे बिछाएँगे, तो रोड का सिस्टम जैसा बना होगा पाइप भी वैसे ही बिछा आएँगे, ठीक है। तो इस वजह से ये उन शहरों में उपयुक्त हो सकता है जहां पे रोड इसी सिस्टम में बने हो, तब तो आप इसको यूज कर पाओगे। तो पहली बात तो ये हो गई। अब देखो इसमें क्या होता है, इसमें ये मेन लाइन जा रही है, ठीक है, इसके बाद में ये मेन लाइन, इसके बाद में सब मेन लाइन कुछ इस तरह से चली गई, और फिर ये ब्रांच लाइन कुछ इस तरह से कर चली गई, ठीक है। अब आप बोलोगे सर इसमें क्या स्पेशल है? इसमें ये स्पेशल है, आप अगर देखो इस पाइपलाइन से सब जगह प्रेशर जा रहा है, इसमें भी जा रहा है, फिर अगेन इसमें प्रेशर जा रहा है। अगर इससे प्रेशर कम भी हो जाए ना तो भी प्रेशर इससे चला जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से हर पॉइंट पे आप देखोगे ना तो प्रेशर लगभग लगभग एक अच्छे तौर पे देखा जा सकता है। जैसे आप बोलोगे कि सर इस जगह पे इतना प्रेशर नहीं है, बट ठीक है, डेड एंड से तो अच्छा ही है, ठीक है, डेड एंड से अच्छा है, तो इस वजह से इसको डेड एंड से अच्छा मान लिया जाता है। तो ये मेंस हो गई, ये सब मेंस हो गई, इसको जाल की तरह बिछाया जाता है, इस वजह से इसको लोहे जाल प्रणाली कहा जाता है, ठीक है। अब जो लोहे जाल प्रणाली है वो कौन कौन से सिटीज में उपयोग में लिया जा रहा है, तो मैं बात बात कर सकता हूँ। आपकी एक चंडीगढ़ सिटी और एक आपकी गांधीनगर सिटी, ये बाद में बसाई हुई सिटी है, तो इनको सिस्टमेटिक ढंग से बिछाया हुआ है। इस वजह से हमारे इंडिया के अंदर ये कुछ सिटीज है। तो जैसे कि यहाँ पे मैं प्लान बता रखा हूँ, चंडीगढ़ सिटी का प्लान है, वहाँ पे आपके लोहे जाल प्रणाली का उपयोग लिया हुआ है, ठीक है। आप देख सकते हो यहाँ पे ये मेन लाइन है, ये सब मेन लाइन जा रही है। तो इस तरह से ये चंडीगढ़ सिटी का प्लान है। तो कोई भी आपसे पूछे कि ग्रिड आयरन सिस्टम या सिस्टमेटिक डिस्ट्रीब्यूशन system कहाँ पे है तो चंडीगढ़ के अंदर है, गांधीनगर के अंदर है। अब मैं एडवांटेज की बात करूँ तो चूँकि पानी एक से अधिक मार्गों से हर बिंदु तक पहुँचता है, अतः घर्षण का नुकसान और पाइप के आकार कम हो जाते हैं, दोनों ही चीज कम हो गई, ठीक है। आग लगने के लिए पानी की स्थिति में आसपास के इलाकों के वॉल को बंद करके और पानी को अधिक से अधिक मात्रा में उस क्षेत्र की साइड में अब इसमें एक और चीज है, अगर मान लो कोई भी सेक्शन पे ब्रेकडाउन हो जाए तो आप देखो, आप डेड हैंड में बात करो, डेड हैंड में मान लो ये मेन पाइप था, ये सब मेन था और ये ब्रांच था, मान लो इस जगह पे आपका पाइप टूट गया तो क्या इस जगह पे पानी पहुँच पाएगा? नहीं पहुँच पाएगा। लेकिन आप इस system में देखोगे ना तो इसमें क्या हो रहा है, कुछ इस तरह का जाल बना हुआ है। मान लो इस जगह पाइप टूट गया और मुझे पानी इस जगह पहुंचाना है तो पहुँच सकता है आराम से, कोई दिक्कत ही नहीं है, ठीक है। तो इस तरह से किसी भी सेक्शन में ब्रेकडाउन होने पर भी पानी को दूसरी ओर से आराम से उपलब्ध कराया जा सकता है। अब डिसएडवांटेज की बात करूँ तो देखो सिंपल सी बात है, यहाँ पे चूँकि पाइप्स ज़्यादा हो गए, ठीक है, और वॉल्व ज़्यादा हो गए, तो सभी शाखाओं पर वॉल्व के प्रावधान के कारण पाइप के आकार की सटीक गणना संभव नहीं हो पाती है, ठीक है, क्योंकि ऑब्वियस बात है तुम लोगों ने यहाँ पे पाइप की एक कैलकुलेशन निकाल ली और आपने ये सारे वॉल बंद कर दिए, तो इस वो इस वाले पाइप के अंदर प्रेशर ज़्यादा आ जाएगा, प्रेशर ज़्यादा आ जाएगा तो पाइप टूटने के चांसेस ज़्यादा हो जाएँगे। तो एक इस तरह से कोई भी जगह है ना जो कितना मोटा पाइप यूज होना चाहिए, इसकी एक्यूरेट जो कैलकुलेशन है ना, एग्जैक्ट कैलकुलेशन वो पॉसिबल नहीं हो पाती। कंस्ट्रक्शन कॉस्ट ऑब्वियस बात है ज़्यादा हो जाएगी। उसके अलावा डिजाइन डिफिकल्ट है और कॉस्टलियर है, बिल्कुल सिंपल सी बात है जो कि देखने से भी पता चल रहा है। इस प्रणाली में अधिक लंबाई के पाइपलाइन और बड़ी संख्या में कट ऑफ वॉल्स की आवश्यकता पड़ती है, तो ये भी बिल्कुल सही बात है, ठीक है। अब इसके बाद में फिर तीसरी प्रणाली आती है Radial system या अरीय प्रणाली, ठीक है। अब देखो क्षेत्र को विभिन्न जोनों में विभाजित किया जाता है इसमें, फिर इसके बाद में पानी को प्रत्येक क्षेत्र के मध्य में रखे गए वितरण जलाशय में डाला जाता है और आपूर्ति के लिए पानी को रेडियल रूप से परिधि की ओर रखा जाता है। अब ये तीनों चीज आप सब कब समझोगे, जब आप इसका डायग्राम देखोगे तो आपको इजीली समझ में आ जाएगा। तो इसका डायग्राम आपके सामने है। अब यहाँ पे देख सकते हो आप, इसमें क्या हो रहा है, ये आपकी मेन पाइपलाइन थी, ठीक है। इस मेन पाइपलाइन से डिस्ट्रीब्यूशन नहीं किया जा रहा, इस मेन पाइपलाइन से इस टंकी के अंदर पानी भेजा जा रहा है। ये को, ये क्या है ये? ये है, जो है, ये सर्विस रिजर्वर है, डिस्ट्रीब्यूशन रिजर्वर है। आप यहाँ पे देख सकते हो, बताया हुआ भी है कि जो ब्लैक होल है वो डिस्ट्रीब्यूशन रिजर्वर है। तो ये एक तरह की टंकी है, ठीक है। इस टंकी के अंदर पहले पानी भरा जाता है और फिर इस टंकी से फिर सभी ब्रांचेज के अंदर पानी भेजा जाता है। तो आप इसमें बड़ी आसानी से समझ सकते हो कि देखो यहाँ पे अब आप प्रेशर की बात करो तो सभी जगह पे समान प्रेशर होगा। अब यहाँ पे आप ये नहीं बोल सकते कि सर प्रेशर वहाँ पे कम होगा वहाँ पे ज़्यादा होगा, सभी जगह पे समान प्रेशर होगा। उसके अलावा अगर मेन पाइपलाइन से प्रेशर इतना फास्ट भी नहीं है ना, तो भी यहाँ पे इस डिस्ट्रीब्यूशन रिजर्वर की वजह से प्रेशर सभी जगह पे अच्छी अच्छा खासा मिल जाएगा आपको। उसके अलावा बाकी जो चीज़ें हैं, जो एडवांटेज अभी जो ग्रिड प्रणाली के थे वही सभी एडवांटेज इसके हो जाएँगे, और जो डिसएडवांटेज ग्रिड प्रणाली के थे वो डिसएडवांटेज इसके हो जाएँगे। ऑब्वियस बात है, कॉस्टियल पड़ेगा ये, महँगा पड़ेगा ये, ठीक है। पाइप्स और इन सब की आवश्यकता ज़्यादा पड़ेगी। तो एडवांटेज की बात करूँ तो देखो सिंपल सी बात है, क्विक सर्विस देता है ये, और इसके इसमें ना जो पाइप साइज को इजीली कैलकुलेट किया जा सकता है, क्योंकि यहाँ पे प्रेशर एक ही हो गया। यहाँ पे जितने जिस गति से पानी जाएगा, जिस, जिस प्रेशर से पानी जाएगा, उसी तरह के पाइपलाइन मुझे यहाँ पे बनाने पड़ेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे कोई समस्या नहीं आएगी। तो इस वजह से पाइप के आकार की गणना भी आसान हो। जो पानी यहाँ से गया, पानी फिर ये सब मेन पाइप है, इससे सर्विस रिजर्वर में भर दिया गया, भर दिया, ये सर्विस रिजर्वर में भर दिया, और फिर सर्विस रिजर्वर से सभी जगह पे बड़ी आसानी से पानी भेजे है। और अब मैं चौथे पैटर्न की बात करता हूँ, चौथे सिस्टम की बात कर रहा हूँ। ये लास्ट सिस्टम अपना रिंग सिस्टम या वृत्ताकार प्रणाली, ठीक है। अब इसमें क्या होता है, इसमें मुख्य आपूर्ति सभी सड़कों की परिधीय के साथ में रखी जाती है और उप मुख्य शाखाएँ मुख्य शाखा के बाहर होती है। मतलब कि the supply main is laid along the peripheral और road and sub main branch out from the mains, ठीक है। आ, आगे जो डायग्राम है उससे आपको समझ में आ जाएगा। यह प्रणाली डेड एंड प्रणाली के समान प्रवाह पैटर्न के साथ में ग्रिड प्रणाली का भी अनुसरण करती है। तो दोनों को मिला के, डेड हैंड को और ग्रिड आयरन को मिला के जो प्रणाली बनाई गई ना, वो फिर हमारी रिंग सिस्टम हो गई, ठीक है। और इसमें ना डिटर्मिनेशन ऑफ पाइपलाइंस इजीली हो गया, जो पाइप का जो आकार है उसका निर्धारण भी आसानी से हो गया। तो अब आप इसका डायग्राम देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा इसका भी सिस्टम। तो आप इसमें देख सकते हो कुछ थोड़ा सा डिफरेंस है इसमें और आपके ग्रिड आयरन में। ग्रिड आयरन में क्या हो रहा था? ग्रिड आयरन में आपकी जो मेन पाइपलाइन थी वो सेंटर से पास हो रही थी, ठीक है। इसमें क्या होगा, इसमें जो मेन पाइपलाइन है वो पूरी जो कॉलोनी है या कस्बा है उसके बाहर बाहर आउटर साइड में फैला दी जाती है और फिर उससे सब मेन पाइप पाइपलाइंस और उसके बाद में ब्रांच पाइपलाइन निकाल के और फिर सभी घरों में पानी पहुंचा दिया जाता है। तो अब इसका देखो सिस्टम क्यों अच्छा हो गया इससे, इससे ना सभी जगह पे मैं प्रेशर की बात करूँ ना तो सभी जगह पे प्रेशर भी बढ़िया आसानी से पहुंच पा रहा है। और उसके अलावा जो ग्रिड आयरन में जो जाल बन रहा था वो भी थोड़ा कम हो जाता है। तो अब मैं कुछ एडवांटेज और डिसएडवांटेज की बात करके फिर हमारे इस लेक्चर को ख़त्म करता हूँ। तो देखो एडवांटेज क्या है इसमें, इसमें पानी की आपूर्ति किसी भी बिंदु पर कम से कम दो दिशाओं से की जा सकती है। आप कहीं पर भी देखोगे, किसी भी पॉइंट पे देखोगे आप, तो पानी की सप्लाई मिनिमम कम से कम दो जगह से तो की जा ही रही है, ठीक है। ज़्यादा से भी की जा सकती है लेकिन मिनिमम दो जगह से तो की जा रही है। तो इस वजह से क्या होगा, कहीं पर कोई पाइपलाइन टूट गई तो आपके आराम से पानी की सप्लाई बंद नहीं करोगे आप, चलती रहेगी। चलो इस तरह से इसका कोई डिसएडवांटेज नहीं होगा। इस तरह से हम इस लेक्चर्स को यहीं पे ख़त्म करते हैं। आपकी फिफ्थ यूनिट कंप्लीट हो जाती है इस तरह से।